बागो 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 जल्दी बागो अगर पुलिस वालों ने मुझे देख लिया तो वो मुझे जेल में डाल देगे फिर से मुझे जेल में नहीं जाना चल्दी बागो जल्दी बागो तो काय सर अभी मैं जेल से भाग के निकल चुका हूँ और पुलिस वालों से बचते ब मुझे 10 साल के लिए जेन में डालेंगे मैं निचाहता कि ऐसा हो इसने मुझे उनसे बचना पड़ेगा एक सगेंड यहाँ पर तो शिंचेन का घर है ना मैं शिंचेन की घर पर जा सकता हूँ शिंचेन शिंचेन में आ गया रुक जाओ कौन हो तुम शिंचेन सर को क्यों बुला रहे हो अरे शिंचेन मेरा बहुती अच्छा दोस्ते चल्दी से उसको भार बुलाओ मुझे इससे बात करनी है शिंचेन सर ऐसे किसी से नहीं मिलते अरे अब यह शिंचेन अमीर हो गया तो शिचेंजर शिचेंजर मेरी बात सुनीए क्यों मुझे परिशान कर रहे हो व्यूंज पार्टी नहीं करने देने सब्सक्राइब चाहता था पर बार काला सा लड़का आया है और वह बोल रहे कि वह आपका दोस्त थे क्या काला सा क्या वो बहुत ही जादा काला है असर बहुत ही जादा काला क्या उसने चट्डी में रखी है असर उसने चट्डी में रखी है अरे मैं समझ गया वो कौन है दुनिया में सिर्फ एक ही काला इंसान है जो कि चट्डी में की गूमता है और वो है फ्रेंक्लिन भाया यह लगता है फ्रेंक्लिन भाया कैसे हो एड़ी आपको जी जेल से किसने छोड़ दिया पुलिस बुला रहा है तो तो मेरा भाई है एड़ी कौन से भाई आपको तुम अपने काम वाली भाई भी नहीं मुझे अपने साथ लगाने के लिए बहुत सारे लोगे मुझे और नहीं चाहिए अरे में तेरे घर पे जाड़ू तो मेरा दोस्ते मेरा भाई है इतना गरीब ना तो मेरा दोस्त हो सकते ना कुई मेरा भाई निकिल जाओ यहां से अब शिंचैन तुम अमीर के ओगया तो मुझे करीब बोल रहें बूल गया मैंने तुझ अपने हाथों से खाना कहला था एरे विए बूल गया कि जिस दिन आपने मुझे हाथों से खाना कहला था उसके अगले 5 दिन तक मुझे पेट में दरता निकल जाओ यहां से और शिंचेन तू आइसे ये वेकी में सबने मत देगा करूं मैं जा रहो अपने ठंडे ठंडे स्विमिंग पूल में आऊंगा और साथ में बर्गर काऊंगा और पीजा खाऊंगा बाइब फ्रेकिल भाइब आरे सारे के सारे दीदियो चलो फिर द्रीजे डास करते हैं उड़ी मत चम्मक चलो और अने दिया मुझे लगा तहां मेरी मदद करेगा पर इस लो साफ कर दिया गजयसर अब कुछ नहीं हो सकता मेरे नौस दीदोस में और कोई मेरे मकरेगा है मुझे मुझे मना कर दिया अब पुलिस पकड़ की मुझे ले जाएगी और हमेशा के लिए जेल में डाल देगी रुक जो पुलिस मुझे पकड़े और मुझे जेल में 10-20 साल लिकाने पड़े उससे अच्छा मेरे पास एक और आइडिया है हाँ मैं वही करूंगा अगर मैंने वह कर लिया तो यह पुलिस का जंजट पूर का पूरा खतम ह हो जाएगा मेरे पास कोई option भी नहीं है मुझे वह कर नहीं पड़ेगा चलते हैं तो काईजर शिंचन ने हमारे साथ दोखा कर दिया है मैंने सोचा थो मेरा बहुत ही जादा अच्छा दोस्ते हैं पर वो तो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन निकला उसने मेरी मदद नहीं क मैं यह आप हैँ को बताएं एप यह पूर समुन्दर है और यह बहुत ही जादा घ्हरा है इस पानी में खतरना ककशार के चूकि मुझे खा जाएगी और यह चेप्टर हो जाएगा खतम तो काइजर तो काइजर आखरी बार वीडियो को ला-ई-डा चार देना च्रे चैन को मैं मरने वाला हूँ अरे आज तो पानी बहुत ही जादा ठंडा हो रखा है कितना मजा आ रहा है एक सेकिंड ये कौन है ये पानी में कैसा गया रुक जाओ मुझे इसको बचाना पड़ेगा इधर आओ बच्चे मैं तुम्हें बचा लूँगा टैंक्शन मतलो मुझे इस बच्चे को बचाना पड़ेगा इसकी आलो तो बहुत ही खराब लग रही है आजाओ बच्चे क्या होगे तुम्हें बच्चे मैं जिन्दा कैसे हूँ मैं जिन्दा कैसे हूँ बच्चे तुम डैंक्शन मतलो मैंने तुम्हें बचा लिया तुम यहां से नीचे गिर गए थे पर डैंक्शन मतलो मैंने तुमको बचा लिया है अरे तुमने मुझे क्यों बचाया क्या मतला मैं तुम्हारा अरे मैं खुद जान पूछ कर कूदा था क्योंकि मुझे मरना था और तुमने मुझे बचा लिया क्या तुम मरना क्यों चाहते हो अरे क्या बताओ मेरा एक ही दोस्ता पूरे लॉस सेंट टॉस में उसने मुझे अपने साथ रहने के लिए मना कर दिया और मुझे लॉस सेंट टॉस में पूलिस ढूण रही है वो मुझे जेल में डालना चाहती है ना मेरे पास घर है ना ही खाना खाने के लिए पैसे तो चीने का क्या मतलब इसलिए मैं पानी में कूदा था बच्चे तुमारी हालत तो बहुत खराब है पर पानी में खूदने से कुछ नहीं होगा मैं तुमारी मदद करूँगा क्या कैसे बच्चे चलो मेरे साथ तुमें तिकाना पड़ेगा दुनिया किसको बोलते है आज मैं तुमारे साथ कुछ ऐसा करने वाला हूँ उसके बाद तुम कभी पानी में खूदने का नहीं सोचोगे चलो मेरे साथ अरे पर मुझे कहा लेकर जा रहे हो बच्चे चलो दसरी तुमें सब पता चल जाएगा आज के बाद से तुमारी पूरी लाइफ चेंज होने वाली है अरे ये तुम मुझे कौन से गुफाओं में ले आए बच्चे ये वो गुफा है चाह पर तुमारा पूरा फ्यूचर चेंज होने वाला है क्या मेरा फ्यूचर चेंज होगा पर कैसे बच्चे तुमारा फ्यूचर चेंज होगा ध्यान लगाने से meditate करने से अरे अंचल क्या बोल रहे हो meditation करने से किसी का future change होता है क्या हाँ बच्चे होता है अगर तुम मेरे साथ meditation करोगे अब हम करने वाले है meditation तो बच्चे अगर तुमें बनना है बहुत ही स्यादामी तो ये meditation करना जरूरी है उससे तुम्हेरा फ्यूरा फ्यूचर चेंज हो सकता है अब यार मेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं है या तो मुझे पुरिस पकड़ के ले जाए या तो मैं मड़ जाओ या फिर मैं ये मेडिटेशन करना चूस करूँगा बताओ उंकल मुझे क्या करना है तो बच्चे साथ में बोलो मुझे चाहिए पास्ता अरे अंकल इससे कुछ होने भी वाला है क्या अरे बच्चे जो मैं बोलता हूं बोलते रहो मुझे रिपीट करो मुझे रिपीट करो अरे मतलब जो मैं बोलो वो रिपीट करो अरे मतलब जो मैं बोलो वो रिपीट करो अरे बच्चे ये रिपीट मत करो अरे बच्चे ये रिपीट मत करो अरे तुम बागल हो क्या अरे तुम बागल हो क्या छोड़ो ओम ब्रीम कोल्ड क्रीम मुझे चाहिए पैसो वाली आइस क्रीम अरे ये क्या हो ना मेरे सन अरे अंकल मुँपे धुआ क्यों मार रहे हो बच्चे रुख जाओ तुमारा काम होने वाला है बच्चे अब तुम अमीर बन चुके हो क्या मैं अमीर बन गया तो का है मेरी गाड़िया का है मेरा गर का है मेरे चेचे कपड़े बच्चे वो सब तुमें खुद करीदा पड़ेगा अरे तो फिर मैं अमीर कैसे हुआ बच्चे अभी बताता हूँ जाके उस गाड़ी को टच करो अरे गाड़ी को का टच करना अरे मुझे लगता है अंकर मिल्कुल पागल है अगर मुझे पानी में से नहीं बचाय होता तो यह अच्छा होता बच्चे जदी से गाड़ी को टच करो अरे टच क्या ये लो मैं इस गाड़ी के अंदर बैठी जाता हूं क्या हुआ मैं अमीर हो गया, नहीं हुआ ना हाँ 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 बच्चे, मैजिक मैजिक, हैरे अंकल, क्या मूरू में ये क्या, ये इस गाड़ी को क्या हो गया हाँ हाँ हाँ, बच्चे, मैंने बोला था ना तुम्हारा पूरा फ्यूचर चेंज होने वाला है चेंज हो गया तुम्हें ऐसी शक्तिया मिल चुकी है तुम किसी भी चीज को टच करोगे तो वो डायमंड की बन जाएगी जैसे कि ये गाड़ी डायमंड की बन गई क्या? सही में? ये गाड़ी डायमंड की है ये तो बहुत ही खतरनाक है हाँ बच्चे ये बहुत खतरनाक है और तुम भी बहुत ही खतरनाक हो चुकी हो क्योंकि तुम्हारे पास बहुत ही खतरनाक शक्तिया चुकी है अब जाओ तुम्हें मरने की जरुवत नहीं है तुम्हारा पूर का पूरा फ्यूचर लाइफ सब चेंज हो गया अरे अंकल मेरा तो सही में पूरी की पूरी लाइफ आपने चेंज कर दी औरे काईसर अभी आप देख सकते हो मुझे ऐसी पावर्स मिल चुके कि मैं किसी भी चीज को टच करूँगा तो वो डाइमंड की बन जाएगी अभी ये खतरनाक सी कि डाइमंड कार अभी हम लेके जा रहें कितनी जादा खतरनाक लग रही है मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरे पास डाइमंड कार होगी पर मेरे पास डाइमंड कार आ चुकी है और हमारी पूरी लाइफ चेंज हो चुकी है एक इंसान है जिससे बदला लेना है चलो फड़ा पड़ से चलते हैं तो काईजर अभी आप देख सकतो हमने खरीद लिए ये खदरनाक सी रोल्स रोईस और हमने अपने कपड़े भपड़े भी चेंज कर लिए और हम घुजने वाले हैं शिंचैन के घर के अंदर और सीधा ब शिंचैन तेरी सिक्यॉरिटी अब कुछ नहीं करने वाली क्योंकि मैंने तेरी सिक्यॉरिटी तेरा घर तेरी गाणियां सब का सब खरीद लिया है और अब तो इस घर से बाहर निकलेगा एरे क्या बूल रही हूं ऐसा कैस हो सकते हैं सिक्यॉरिटी निकालो इसको हम तेरी किसा बात नहीं सुनेंगे इसलिए अज से ने इसनों के सिरो रिकांटिका यह बला है करीब का थो पता है पर आप जितनी अमें टिये अजो है ऑगसे हमने से किरएड़ी काइ़ wealthy निलिए कर सकतु मुझे कर सकत अच्छा पेठा पर निज़ निकाल रहूं अब बूल रहा है कि मैं कैसे निकाल은 हुए है मैं तो बस आपको फून करके बुलाने ही वला था हम सेथ में पर पॉर्टी करेंगी चलड कैसर आपको मुझे वड़ाना पड़ेका मैं शींचेन पर भरोसा करूं या फिर नहीं है रो नहीं बहें मैं हमको बहुत ही अच्छ है दोस्तू चल ठीक है काई सार आप एर बड़ा फट से कमेंट करके पता दना कि शिंचैन पर मुझे भरोसा करना की चीए की नहीं अभी मैं शिंचैन को अपने साथ रख रहा हूं पर अगर आपने कमेंट किया कि शिंचैन को अपने साथ मत रखो तो मैं इसको भगा दूँगा आज शिंचैन तेरा मेरी घर में स्वागत है अब मुझे यह तो बता हूँ आप इतना मेर केस होगे ऐसा केस हो सकता है शिंचैन शिंचैन मेरे पास ऐसी शक्तिया में किसी भी चीज को डच करता हूं तो वो डाइमंड की बन जाती है जैसे कि इस गाड़ी को टच करेंगे और यह गाड़ी यहाँ पर डाइमंड की बन चुकी है अब हम दोनों वापिस से जात हो चुके है ऐसा हो सकता है कि थोड़ी देर के लिए साथ रहें क्योंकि काईजर आपके कमेंट पर डिपेंड करता है कि शिंचैन मेरे साथ रहने वाला है या फिर नहीं पर अभी हम जाने वाले हैं अपने लिए शॉपिंग पर मैं बहुत एट टाइम से गरीब था और जेल में भी था पर अब मैं जेल से फडी हो चुका हूँ और अब मैं गरीब भी नहीं रहा इसलिए हम बहुत तगड़ी शॉपिंग करने वाले हैं तो अब यह बंड़गा धाईमन का यह है घॉपिंग की इस प्लेटंगे और शॉपिंगा देस्लिव ढीशिस प्रमधर की सब्री यह जो हमने को था करेंगे तो और इस पलेंग को भी और слова को भी और एस प्लेंग को भी को boh पर डाइमंड में कर सकता हूं और दस हेलिकॉप्टर भी जितने चायमें को आराम से कर सकता हूं अभी हमें इसको उड इसको उड़ाने वाले एक सञगें तो पीछे चोड़ घया रुख जौ वहां पर से अपने प्लेन को घुमाना पड़ा कि लेना है कि सिंचैन को अपने सा करके बदो क्या आप देखना चाहते हो दुनिया का सबसे बड़ा डाइमंड कार और प्लेन कलेक्शन तो फड़ा अपट से कमेंट करके पता देना मैं आपके लिए वो ला दूंगा क्यों कि हमारे पाल डाइमंड पावर अलिमिटिड हम उसको जितना चाहिए यूस कर सकते है एरे वेकी मैं तो बोल रहा हूं जो भी वीडियो देख रहे हैं उनको भी गिववे कर दो इस काड़ी उनको भी गिववे कर दो डाइमंड कार का शिंचन तेरा आइडिया बहुत इंग अधर शिंचन ने बोल तया मतलब करना दो पड़ेगा तो काई सर अगर आपको चाहि यज को यह कि इस पताना मत बुलना तो क्रण पड़ एक हिए अब देक नग पर राघ कर देंग करते ना चैनल तू सब्सक्मिश कर्क्रूं तो कि अपको आठेक कर ले एक मुझे इसमिर को में अपने साथ रखूं किने वे जृष्णा न तो यह मुझे बता देना और आपको डाइमंड की कौन सी चीज चाहिए वो भी कमेंटर के जब रूर पता देना तो गाई जार इस टाम और डिस्कॉर्ड डिस्रिप्शन में वहां पचा के जॉए रफ हो रो को लेना और आम मिलेंगे आप से करी विडियो में तब तक के